पितृपक्ष खत्म होते ही शारदीय नवरात्रि का शुभारंभ हो जाता है, लेकिन इस साल ऐसा नहीं हुआ क्योंकि इस साल शारदीय नवरात्रि पितृपक्ष की एक महीने बाद शुरू होने वाली है। पितृपक्ष 17 सितंबर को खत्म हो चुके हैं, वहीं शारदीय नवरात्रि अक्टूबर की 17 तारीख से शुरू होने जा रही है, जो कि 25 अक्टूबर तक होगी। ऐसे में पूरे 9 दिनों तक माँ दुर्गा के 9 स्वरूप की पूजा की जाती है। भक्त माता के दर्शन करने के लिए दूर-दूर जाते हैं, लेकिन कोरोना काल के चलते लॉकडाउन में सभी मंदिरों के दर्शन करना मना था, जिसके बाद अब इन सभी मंदिरों को खोल दिया गया है, लेकिन कुछ शर्तों के साथ मंदिरों को खोला गया है। अगर आप दर्शन के लिए जा रहे हैं तो आपको कुछ ज़रूरी निर्देशों का पालन करना होगा। आज हम आपको गुवाहाटी में स्थित कामाख्या मंदिर के बारे में बताते हैं, जो भक्तों के लिए बीते रविवार से खुल गया है, लेकिन अभी तक मंदिर के आंतरिक गर्भगृह को भक्तों के लिए बंद रखा गया है। आपको बता दें, ये देवी का मंदिर 51 शक्तिपीठ में से एक है। यहाँ दूर-दूर से लोग दर्शन के लिए आते हैं। यहाँ की शक्तिपीठ बहुत ही प्रसिद्ध और चमत्कारी है। ये मंदिर सबसे ज़्यादा अघोरियों और तांत्रिकों का गढ़ माना जाता है। इस मंदिर के दर्शन करने जाने के लिए आपको दूरी बताएं तो असम की राजधानी गुवाहाटी से दिसपुर के बाद लगभग 7 किलोमीटर एक शक्तिपीठ नीलांचल पर्वत से 10 किलोमीटर दूर ये मंदिर है। आपको इस मंदिर के दर्शन करने जाने से पहले अपना कोरोना टेस्ट करवाकर उसका सर्टिफिकेट ले जाना अनिवार्य होगा। साथ ही भक्त दर्शन के लिए जा सकेंगे जिनके पास 3 दिन पहले का सर्टिफिकेट होगा। वहीं इस मंदिर के देवालय कॉम्प्लेक्स का गेट शाम 8 बजे तक खुला रहेगा, लेकिन दुर्गा पूजा के समय में परिवर्तन किया जा सकता है। इस मंदिर में आने वाले भक्तों को मास्क पहनना अनिवार्य होगा। आपको बता दें, कामाख्या माता मंदिर को सभी लोग शक्तिपीठ के महापीठ के रूप में जानते हैं। इस मंदिर में कोई भी मूर्ति और चित्र नहीं है। बस इस मंदिर में एक कुंड बना हुआ है जिसमें से हमेशा पानी निकलता है। ये कुंड हमेशा फूलों से ढका हुआ रहता है। यही मान्यता है कि मंदिर में देवी सती की योनि पूजा की जाती है। योनि भाग के यहाँ होने से माता यहाँ रजस्वला भी होती हैं। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।